Hello एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो कुछ कलेक्शन मैं लेकर आई हूँ First Cry से, Summer Collection बच्चों के लिए, जो कि बहुत ही कंफर्टेबल है। मैंने पीहू के लिए ख़रीदा है और अभी बहुत अच्छे अच्छे जो है ना कपड़े First Cry पे आपको मिल जाएंगे गर्मियों के लिए। और ऑलमोस्ट जो गर्मियाँ हैं, बहुत गंदी वाली गर्मी अभी से ही हो रही है कोलकाता में। आपके सिटी में क्या हाल है ज़रूर बताइएगा मुझे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस First Cry के हॉल को। अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो आप वहाँ से ज़रूर शॉपिंग कीजिए। बहुत ही अच्छे अच्छे ब्रांड और बहुत ही अच्छे अच्छे मटेरियल्स आपको वहाँ से मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस समर हॉल वीडियो को। कलेक्शन है जो कि मैंने पीहू के लिए लिया था, वो है ब्रांड बेबी हग से। मैं बेबी हग के जो मटेरियल्स है ना उनसे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हूँ, इसलिए मैं वहाँ से बहुत सारे कपड़े लेती हूँ। तो ये है काफ्तान टी shirt जो कि बच्चों के एनिमल प्रिंट्स में है और इसमें आई थिंक ना फाइव टू सिक्स ईयर तक की साइज़ अवेलेबल थी। मैंने पीहू के लिए थ्री टू फोर इयर्स तक का लिया है, क्योंकि हर एक ब्रांड पे साइज़ डिपेंड करता है। कभी कभी पीहू को एग्जैक्ट वही साइज़ आ जाता है जितने साल की है वो, कभी कभी उससे छोटे भी आ जाते हैं, कभी कभी उससे बड़े भी हो जाते हैं। तो आपको बस ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है, आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आपको आपके बेबी को जो जिस ब्रांड के किस साइज़ के कपड़े आ रहे हैं। तो पीहू के जो है वो बेबी हग के तीन से चार साल वाले कपड़े आते हैं। तो ये है बहुत ही प्यारा सा एक काफ्तान टी shirt जो कि मैंने लिया है तीन से चार ईयर के लिए, बच्चों के लिए। और इसकी प्राइस आई थिंक थी साढ़े चार सौ रुपये, पर मुझे ऑफ होके थ्री सेवेंटी रुपीज़ में मिल गई है। और गर्मी के मौसम के व्यू से ना बहुत ही वाइब्रेंट कलर है और पीहू जब इसको पहनी थी तो काफ़ी ज़्यादा प्यारी लग रही थी। मैं फ़ोटो वगैरह लगा दूंगी यहाँ पे साइड में, अगर उसने यूज़ कर लिया होगा इस कपड़े को तो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कपड़े हैं जो अभी नए हैं, उसने अभी पहना नहीं है। तो चलिए बढ़ती हूँ अब मैं नेक्स्ट कपड़े की तरफ। मैंने उसके लिए सेट लिया है, वो लिया है नाइट सूट, क्योंकि गर्मियों में बच्चों के लिए थोड़े से ढीले ढाले कपड़े रात में होने ही चाहिए। तो ये लिया है मैंने ऑरेंज कलर का एक डॉट प्रिंट का नाइट सूट। अगेन ये बेबी हग ब्रांड का है और इसमें तीन से चार साल के ईयर के लिए मैंने लिया है। और ये है हाफ पैंट। ये थोड़ा सा छोटा आ गया है क्योंकि ये जो है डायपर के ऊपर से हल्का सा टाइट हो रहा है, लेकिन आप ऐसे ही अगर बच्चे को पहनाते हो ना सुबह के टाइम पे तो ये परफेक्ट साइज है। लेकिन ये पैंट इसके साथ वाले में छोटा है और ये काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर है। इसमें ना पाँच से लेके छः साल तक के बच्चों की साइज़ अवेलेबल है, तो आप जाके First Cry से चेकआउट कर सकते हो। और ये मुझे पड़ गया था चार साढ़े चार सौ के बीच में। मैं प्राइस एग्जैक्ट पता नहीं है, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो मैं यहाँ पे प्राइस कहीं मेंशन कर दूंगी। तो ये सेट मुझे काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगा था, कलर वाइज भी, गर्मियों को ध्यान में रखते हुए भी, और हंड्रेड परसेंट कॉटन है, काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर है। मैं यहाँ पे पीहू की एक फ़ोटो लगा दूंगी, उसने पहना था ये कपड़ा। और मैंने ये आफ्टर वॉश भी आपके साथ रिव्यू में शेयर कर रही हूँ। कोई भी कलर नहीं गया है, कोई भी कलर फेड नहीं हुआ है, बहुत ही अच्छा कलर है, जैसा आया था वैसा ही है धुलने के बाद।
तो आफ्टर वॉश भी आपको रिव्यू मिल गया है कि बच्चों के कपड़े First Cry से फेड नहीं होते हैं, कपड़े जो है होते हैं उनके कलर्स जो है वो नहीं जाते। मैंने उसके लिए लिया है, वो तो फ्रॉक पहनना पसंद नहीं करती है, पर फिर भी मुझे ये बहुत ही प्यारा लग रहा था तो मैंने कॉम्बो में ये दो फ्रॉक लिए हैं उसके लिए। एक है ये ब्लू कलर में, काफ़ी ज़्यादा प्यारा है, मैं और पीछे जाके दिखा रही हूँ, बहुत ही रॉयल ब्लू कलर में काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर है ये, और ब्रांड है ये हनी हैप का। तो मैंने पहली बार ये ब्रांड ट्राई किया है और कपड़े की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, और अदरवाइज़ जब वो पहनेगी तो कैसी लगती है वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। और ये देखो आप, फ्लावर प्रिंटिंग की ये ड्रेस है हनी हैप की, और इसमें भी मैंने साइज़ ली है थ्री टू फोर इयर्स। ये थोड़ी सी लंबी हो जाएगी पीहू को, लेकिन जो है वो सही है, मतलब नेक्स्ट ईयर तक वो पहन सकती है। और इसकी ओरिजिनल प्राइस थी नौ सौ रुपये और मुझे मिल गई है I think साढ़े छः सौ रुपये के आसपास। और इसमें सात से आठ साल तक के बच्चों की साइज़ अवेलेबल है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा अच्छा मटेरियल है इनका। बाकी मैंने बेबी हग की के जो कपड़े हैं ना वो बहुत ज़्यादा ट्राई किए हैं, तो कुछ दूसरे ब्रांड के ऊपर थोड़ा सा फेथ करना ना डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन मुझे ये क्वालिटी बहुत अच्छी लग रही है और पहनने के बाद ये अब बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा बच्चे के ऊपर, क्योंकि गर्मियों में थोड़ा सा वाइब्रेंट कलर, थोड़ा सा फ्लावर, थोड़ा सा एनिमल प्रिंटिंग वाला कलर इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, जचता है बच्चों के ऊपर, तो इसलिए मैंने ये लिया है। चलिए उसको पहना के देखते हैं कि कैसा लगता है उसके ऊपर, और ज़रूर मैं फ़ोटो यहाँ पे टैग कर दूँगी। घर में पहनने के लिए मैंने लिया है इनर सेट, ये है ब्रांड मी आर मियारकस का, जो कि 95% कॉटन और 5% स्पेंडेक्स मटेरियल से मिलके बना है। इसमें भी मैंने साइज़ लिया है थ्री टू फोर इयर्स के लिए, और ये मुझे तीन सेट में ये इनर मिल गया था और इसकी प्राइस थी 900, मुझे मिली है 600 के आसपास। तो इसमें ये तीन कलर मुझे मिला है, काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर है और गर्मियों में मतलब घर में पहनने के लिए ना काफ़ी कंफर्टेबल है ये। पिछले साल भी मैंने ये ये गंजी ली है, मैंने इनर लिया है पीहू के लिए, और इस साल भी मैंने लिया है क्योंकि पिछले साल वाला थोड़ा सा छोटा हो गया था, उस समय मुझे साइज़ का थोड़ा सा नॉलेज नहीं था कि किस टाइप के साइज़ लेने चाहिए क्या नहीं लेने चाहिए, क्योंकि बच्चे के साथ साथ ना माँ भी बड़ी होती है, वो भी कुछ नया ही सीखती है। तो इस वजह से मैंने इस साल भी ये वाली इनर्स ली है और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और इसमें ना न्यू बॉर्न बेबी से लेके I think three to four years तक के बेबी तक की साइज़ अवेलेबल है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी अच्छा है, कंफर्टेबल है गर्मियों के हिसाब से। जो मैंने पीहू के लिए लिया है वो अगेन मैंने एक इनर ही लिया है एम आई आर कस से, वो मीरकस नहीं था, एम I R K S brand था। तो ये है इस टाइप के इनर जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं गर्मियों में बच्चों के ऊपर, चाहे बॉयज़ हो गर्ल्स हो कोई भी हो, आपको ये वाले मिल जाएंगे। उसमें न्यू बॉर्न से लेके तीन से चार साल तक के साइज़ अवेलेबल हैं। तो ये मैंने दो लिए हैं, ये दोनों मुझे पड़ गए थे 500 के और इसकी ओरिजिनल प्राइस थी 600 के आसपास। तो 500 में ये मटेरियल मुझे थोड़ा सा कॉस्टली लग रहा है, लेकिन ठीक है चलो गर्मियों में अगर एक गर्मी का सीज़न भी वो पहन लेती है ना तो होता है ना कि पैसे सार्थक हो जाएंगे <laughs> वैसी वाली चीज़ें। तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर लग रहा है, बस मटेरियल थोड़ा सा मुझे पुअर लगा उस हिसाब से जो इससे पहले वाला मैंने इनर दिखाया था उसके हिसाब से। और मैंने लिया है अगेन थ्री टू फोर इयर्स के लिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। मैंने लिया है एक नाइट सूट जो कि मुझे पड़ गया था तीन सौ साठ रुपये में और इसमें साइज तो है, है अवेलेबल थ्री टू सिक्स मंथ से लेके फोर टू फाइव इयर्स तक साइज अवेलेबल है। तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। इस तरीके का पर्पल का है और इसमें एनिमल प्रिंट किया हुआ है। कपड़े की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बेबी हग ब्रांड का है और इसमें मैंने साइज़ लिया है थ्री टू फोर इयर्स का। लेकिन पैंट थोड़ी छोटी है, मतलब डायपर के ऊपर से ये बहुत ज़्यादा ही टाइट आ जाएगी। तो ये मैं डायपर के बिना ही पीहू को पहनाऊंगी जब भी सुबह में पहनाना होगा तो। लेकिन आप रात में इसको डायपर के साथ थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगेगा बच्चों को, क्योंकि लूज पैंट होते हैं ना रात के टाइम पे, तो वो कंफर्टेबली सो पाते हैं। नहीं तो आप खुद ही आप खुद के ऊपर इमेजिन करके देखो कि अगर आप टाइट पैंट पहन के सोते हो तो आपको नींद नहीं आती है। हम भी नाइट सूट ही पहन के सोते हैं, तो उस उसी हिसाब से बच्चों का भी होता है कि उन्हें भी रात में थोड़ा सा फ्री होता है, फ्री चाहिए होता है बॉडी। तो इसलिए मैं लूज पैंट ही प्रेफर करती हूँ पीहू के लिए। बाकी एक माँ जो है अपने बच्चे के लिए बहुत बेटर सोच सकती है, तो जो आप सोच रही हैं वो बहुत ही बेटर है, ये सोच के आप चलिए। तो ये देखो आप, क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जब भी वो पहनेगी मैं फ़ोटो यहाँ पे लगा दूंगी। पैंट्स लिए हैं मैंने उसके लिए बेबी हग से ही, जो कि मुझे तीन के कॉम्बो में मिल गया था। तो ये है एक ब्लू कलर में, एक है ये ऑफ वाइट कलर बोल सकते हो आप, वाइट नहीं है पूरा का, इसमें थोड़ी सी ब्लैक की लाइनिंग दी गई है और ये है प्योर ब्लैक। और ये डायपर के ऊपर से काफ़ी इजीली हो जाएगा और तीनों की प्राइस है तीन सौ रुपये, मतलब सौ सौ रुपये का एक लगा मुझे। और इसमें दो साल से लेके पाँच साल तक की साइज़ अवेलेबल है, तो आप जाके देख लो, चेकआउट कर सकते हो। कपड़े की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है और हाफ पैंट गर्मियों में तो बहुत ही नेसेसरी है, चाहे वो लड़के हो या लड़कियां हों, तो दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा अच्छा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। मैंने पीहू के लिए इस साल जो कुछ नया लिया है वो है थ्री क्वार्टर्स पैंट। जी हाँ, ये है ब्रांड बेबी हग का और ये मुझे तीन के सेट में आ गया था और आज वो एक पहन के गई है और दो है मेरे हाथ में। वो तीन सेट कौन सा है मैं यहाँ पे पिक्चर लगा दूंगी First Cry से। और इसकी भी साइज़ है थ्री टू फोर इयर्स और ये डायपर के ऊपर से बहुत ईजिली हो जाता है, मैंने पहनाया है उसको रात में। और सेकंड कलर है ये, और तीनों सेट मुझे मिल गया था फाइव हंड्रेड में, मतलब कि आपको पाँच सौ के अंदर तीन सेट मिल गया था और इसमें साइज़ जो है एक साल से लेके पाँच साल तक की साइज़ अवेलेबल है तो आप जाके वहाँ से देख सकते हो, अपने साइज़ अपने बच्चों के अकॉर्डिंग ले सकते हो। ये वाला पैंट मैंने उसके साथ इस साल न्यू ट्राई किया है क्योंकि उसके पास थ्री क्वार्टर्स पैंट नहीं थे, जीन्स था, हाफ़ पैंट थे, ये सब चीज़ें थी पर ये नहीं था, तो ये मैंने नया ट्राई किया है इस साल पीहू के लिए। के लिए लिया है वो है ये स्लीवलेस ड्रेस फ्लावर प्रिंटिंग का, काफ़ी ज़्यादा क्यूट सा ड्रेस है ये। ब्रांड है अगेन बेबी हग। आप सोचोगे कितना मैं बेबी हग से शॉपिंग करती हूँ, उसकी क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है प्राइस वाइज, और ये मुझे मिला है फोर हंड्रेड में। और मैं इसे तब पहनाने वाली हूँ जब एकदम गंदी वाली गर्मी आ जाएगी। अभी भी गर्मी है लेकिन ये वाली ड्रेस पहनने लायक वाली गर्मी नहीं है अभी, तो आई थिंक मैं इसको पहनाऊंगी अप्रैल या मई के आसपास, तो इसकी फ़ोटोज़ तभी आपको देखने को मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे शॉर्ट्स वीडियो जो है वो उसके चैनल पे आपको देखने को मिलेंगे, जिसका लिंक आपको ऑलरेडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। पीहू के चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत सारा प्यार दीजिएगा, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि उसके चैनल को मैं तब तक हैंडल करूँ जब तक वो बड़ी नहीं हो जाती है, चीज़ों को समझने नहीं लगती है, उसके बाद मैं वो चैनल उसको दे दूंगी, क्योंकि वो उसके बर्थ से लेकर मैं चाहती हूँ कि वो जब तक उसको चला सकती है वो चलाए, ताकि उसकी मेमोरी उस आईडी में रहे। तो इस वजह से मैं वो आईडी अभी फ़िलहाल खुद ही हैंडल कर रही हूँ, जब वो बड़ी हो जाएगी तो वो हैंडल करेगी। तो इसकी प्राइस जो है वो फोर हंड्रेड है, साइज़ है थ्री टू फोर ईयर्स, इसमें फाइव टू सिक्स ईयर तक की साइज़ अवेलेबल है, आप जाके देख लो। जो मैंने लिया है वो लिया है ये होली वाला टी shirt, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था मुझे और प्राइस वाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, दो सौ साठ रुपये बस, दो सौ साठ रुपये का ये टी shirt है। और बहुत जल्दी आपको इसका फ़ोटो शूट पीहू के चैनल पे आपको मिल जाएगा और एक दो फोटो मैं यहाँ पे लगा दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हो। ये है ब्रांड द मैजिकल वैंड का, तो आप जाके ये चेकआउट कर सकते हो। बहुत अच्छे अच्छे टी शर्ट्स आए हैं होली को लेके, और अगर आप अपने बच्चों को भी इस टाइप के टी शर्ट्स पहनाना चाहते हो, क्योंकि ये तो वन टाइम पहनने वाला टी shirt है, तो इस पर ज़्यादा पैसा वेस्ट करना ना मुझे थोड़ा सा बर्बादी लगा, क्योंकि ये पहनने के बाद फिर तो वो पूरे साल पहनेगी नहीं, फिर वो होली में ही पहनेगी। तो दो सौ साठ रुपये के हिसाब से ना ये टी shirt मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। इसमें साइज़ जो है पाँच से छः साल तक का अवेलेबल है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो और अपने बच्चों के लिए ले सकते हो। बहुत अलग अलग प्रिंट्स के होली के टी शर्ट्स आए हैं। मैंने बस ये हैप्पी होली लिखी हुई टी shirt ली है। आप और भी अलग अलग जाके वहाँ से देख सकते हो कि वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे और भी प्रिंटिंग के, जैसे कि बुरा ना मानो होली है, माय फर्स्ट होली, इस टाइप के स्लोगन के साथ भी टी शर्ट्स अवेलेबल है, तो जाके फटाफट चेकआउट कर। लास्ट लिया है ये छोटू सा हाफ पैंट, जो कि फ्रॉक फ्रॉक पैंट होता है, जो फ्रॉक के नीचे पहनते हैं बच्चियां जो पहनती हैं। तो ये मुझे 600 में पड़े हैं सात पीस, जो कि अभी मेरे पास है आई थिंक एक दो तीन चार पाँच छः, और एक पीहू पहन चुकी है जो आई थिंक वॉश हो चुका है, वो धुल चुका है, तो वो है ये सात पीस है। सिंपली ब्रांड है सिंपली सिंपली किंट करके ब्रांड है। तो इसमें भी साइज़ मैंने जो लिया है वो पीहू के लिए लिया है थ्री टू फोर इयर्स के लिए, चौबीस नंबर की साइज़ है, हंड्रेड परसेंट कॉटन है। तो आप जाके ये चेकआउट कर सकते हो। ये देखो आप, कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी प्यारे हैं कलर्स और एनिमल प्रिंटिंग की गई है इनके ऊपर, तो काफ़ी क्यूट से लग रहे हैं। तो यही सब था जो कि मैंने पीहू के लिए गर्मी के लिए लिया है ड्रेसेस। आपको कौन सा पसंद आया है ज़रूर बताइएगा। और सबकी जो है जो जो कपड़े वो पहन रही है उसकी मैं स्क्रीनशॉट आपको लगा के यहाँ पे दे दूंगी, और अगर नहीं हुई तो आपको उसके चैनल पे जाके प्लीज़ चेकआउट कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा उसके चैनल को। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.